तो गाइज़ जैसे कि आपको पता है कि अब आपके समर वेकेशन स्टार्ट होने वाले हैं और 10 मई तक आप लोगों का स्कूल है 11 मई से आप लोगों के समर वेकेशन है और ये समर वेकेशन काफ़ी वीडियो बना चुकी हूँ मैं इसके ऊपर। ये जो समर वेकेशन है, ये आपके सभी क्लासेस का होने वाला है, थर्ड से लेकर ट्वेल्थ तक की सभी क्लासेस का समर वेकेशन है। कई बार क्वेश्चन आते हैं कि नाइन्थ क्लास का होगा या टेंथ क्लास का होगा, तो सभी क्लासेस का समर वेकेशन है। अब यहाँ पे जब समर वेकेशन है तो Holiday Homework आपको पता है कि हर साल आपको हम थर्ड से लेकर ट्वेल्थ तक की बात करते हैं कि हर एक सब्जेक्ट का अलग अलग आपको Holiday Homework मिलता है। तो उसी के रिगार्डिंग आज का वीडियो है। बहुत सारे कमेंट मेरे पास में आ, मेरे पास में आ रहा है कि Holiday Homework क्या मिलेगा और क्या करना है हमको, इसके बारे में बता दीजिए। तो देखो, Holiday Homework एक एक सेशन ऐसा था, हम ये कहें कि आज से दो तीन साल पहले एक सेशन आया था जब डिपार्टमेंट ने ये तय किया था कि Holiday Homework में क्या दिया जाना है। उसमें डिपार्टमेंट ने पूरा सर्कुलर दिया था और उसमें कहा था कि क्या क्या आपको Holiday Homework करना, हर एक क्लास का अलग अलग उन्होंने मेंशन कर दिया था। लेकिन अब उसके बाद में, उस सेशन के बाद में, उस समय कोविड था शायद इसीलिए, लेकिन उसके बाद डिपार्टमेंट क्या चाहता है, डिपार्टमेंट ये टीचर्स पे छोड़ देता है, जो सब्जेक्ट टीचर आपको पढ़ाते हैं उन पर छोड़ देता है कि वो क्या Holiday Homework देना चाहते हैं। तो अभी तक तो यही मान के चला जा रहा है, क्योंकि अभी तक ऐसा कोई सर्कुलर नहीं आया है, तो यही कि आपके सब्जेक्ट टीचर या क्लास टीचर जो आपको पढ़ाते हैं जिस भी सब्जेक्ट को, वो उस सब्जेक्ट का आपको Holiday Homework देंगे। यहाँ डिपार्टमेंट का कोई रोल नहीं है, डिपार्टमेंट अभी तक अभी तक ऐसा कोई सर्कुलर नहीं आया है और लगता भी नहीं कि Holiday Homework को लेकर कोई सर्कुलर आएगा। तो अगर कुछ आता है तो ज़रूर इसका इन्फॉर्मेटिव वीडियो मैं आप लोगों के लिए बना दूंगी, लेकिन अभी तक तो आपके जो सब्जेक्ट टीचर हैं वही आपको Holiday Homework देंगे और उस Holiday Homework को आपको विदिन जितनी भी आपकी छुट्टियां हैं उतने दिनों में आपको करना है। और ये समर वेकेशन कितने दिनों का होगा इसके बारे में थोड़ा अभी डाउटफुल है, जैसे ही डाउट क्लियर होगा आप लोगों के लिए कमेंट कर दिया जाएगा। तो Holiday Homework की चिंता मत करिए, हर एक टीचर आपको अच्छे से लिखवा देंगे कि क्या आपको Holiday Homework किस सब्जेक्ट का करना है। तो मोस्टली प्रोजेक्ट या ये सब बनाया जाता है, लर्न करने को दिया जाता है, तो आप अच्छे से अपना Holiday Homework कर लीजिएगा। Thank you guys.